हमने अब एक रो का डाटा को लोड किया फॉर्म के अंदर, अब हम उसमें चेंज करके इसको सेव करना चाहते हैं, तो हमारा अब अपडेट का एक्शन होगा। तो अपडेट के एक्शन में सबसे पहले तो हम कंट्रोलर पे जाते हैं, अपने अपडेट की लॉजिक लिखते हैं कि ये अपडेट जब भी करेगा तो ये क्या करेगा, कौन सा कंट्रोलर, कैटेगरी कंट्रोलर पे जाना है हमने। तो कैटेगरी कंट्रोलर पे जाएंगे, हम कहेंगे जी अपडेट कैटेगरी का फंक्शन लिखें यहाँ पे, ठीक है। और इसको क्या करेंगे, जो भी वैल्यू है वो हम इसको प्रोवाइड कर देंगे। देन वही सेम लॉजिक, पहले उसको रिट्रीव करें, ठीक है, और रिट्रीव करने के बाद फिर हम नेक्स्ट लेट कैटेगरीज इफ, यानी यही वाली लॉजिक, ये तो हम, ये तो हमें रिक्वायर्ड ही है ना इन एनी केस। यहाँ तक तो डाटा आ गया कैटेगरीज में। अब हम कैटेगरीज को आइटरेट करेंगे, categories dot for each function और category comma index this one, और इसमें हम क्या लिखेंगे, अगर category dot category ID is equals to data dot category ID, यानी जो भी हमने इसको डाटा अपडेट करने के लिए पास किया पहले उसको रिट्रीव करेंगे हम, ठीक है, पहले हम उसको रिट्रीव करेंगे। और दूसरा ऑप्शन आप ये भी कर सकते हैं, आपने फाइंड का ऑलरेडी लिखा हुआ है फंक्शन ये वाला, ठीक है, आपने फाइंड का फंक्शन तो ऑलरेडी लिखा है, आप उस फाइंड के फंक्शन को भी यूटिलाइज कर सकते हैं वही वाले आईडी को, लेकिन हम, हम अपना इसी, इसी, इसी के अंदर लॉजिक लिखेंगे। अगर ये इसको मिल जाता है तो देन सिर्फ और सिर्फ इतना सा काम करना है कि इस इंडेक्स पे जाके कैटेगरीज के इसको अपडेट कर देना with is this data, that's it, बस ये काम करना है, ठीक है। और फिर क्या करना है आपने, वापस इसको लोकल स्टोरेज में सेव करवा देना, यही वाला काम। अगर उसको मिल गया है, मिलेगा तो डेफिनेटली, क्योंकि हम क्लिक करके आ रहे हैं तो डाटा उसको मिलेगा इन एनी केस। तो जैसे ही ये काम करेगा तो वापस उसको सेव करवा देना। ये अपडेट का काम है, इतना सारा काम क्या करेगा अपडेट, ये लूप करेगा, अगर उसको कैटेगरी आईडी वो मिल गया है जो डाटा तो उसके साथ रिप्लेस कर दे। ये काम हमारा कंट्रोलर एंड पे है। अब हम देखते हैं हमारे जो है फर्दर क्या है, इसको हमने अपना एक्शन अब ऐड करना है। कौन सा एक्शन होगा अब, अब हमारा एक्शन होगा जो अपडेट, यानी कि जो हमारा अपडेट बटन है ना उसके ऊपर ये इवेंट होगा। तो now we can say that, इसे कॉपी करते हैं, तो इस पर क्या होगा अपडेट बटन, और यहाँ पे हम कहते हैं जी अपडेट एक्शन, तो यहाँ अपडेट एक्शन यूज़ करते हैं somewhere, update action is equals to function, तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले इनपुट लेंगे, यूआई कंट्रोलर जो हमने फंक्शन बनाया हुआ है डॉट गेट कैटेगरी इनपुट, देखिए रीयूजेबिलिटी है, इसमें भी हम यूज़ कर रहे हैं। फिर हम कहेंगे जी category controller dot update category, इसको ये वाला इनपुट दे देंगे। जैसे ये इनपुट देंगे फिर हम कहेंगे जी category controller dot category UI controller से फॉर्म क्लियर करना हमने, UI controller dot clear form. क्या हमने क्लियर फॉर्म का फंक्शन नहीं लिखा यहाँ पे? क्लियर फॉर्म, एक मिनट, क्लियर फॉर्म का फंक्शन मैं यहाँ से पहले मैंने लिखा था एक, शायद इसमें वो मिस हो गया। So this is clear form, UI controller dot clear form. तो क्लियर फॉर्म क्या करेगा, जस्ट वैल्यूज़ को ये कर देता है, नल कर देता है वैल्यूज़ को। तो फॉर्म क्लियर कर लें, क्लियर फॉर्म, हमने फॉर्म क्लियर किया और क्लियर करने के बाद हमने जो है अब दोबारा बटन्स का रिवर्स काम करना जो हमने पहले काम किया था, ये वाला, कि इस बटन को, क्योंकि जब अपडेट हो गया तो वो इसको चेंज करें। तो यहाँ पे हम करेंगे अपडेट एक्शन। हाँ जी, ये ये चीज़ हो गया। इसके बाद नेक्स्ट काम क्या रह गया, जो डाटा अपडेट हुआ उसको जाके दोबारा लोड करना है हमारे टेबल के अंदर। सो इसे U I controller dot populate category, क्या लेके आएगा इसको, category controller dot get categories. ले जी, अब ये आपका, या अब इसको चेक करते हैं। ले जी, ये जो नाम है फॉर एग्जांपल this one, इसको मैं कह देता हूँ जी लैपटॉप, ये जी लैपटॉप्स। और अब हमने कहा जी इसको क्या करें, update. So so you can see this laptop. इसको हम कहते हैं for example kids wear, kids wear update, right. अच्छा, अब इसको मैं दोबारा क्लिक करता हूँ, लेकिन इस बार मैं कहता हूँ नहीं यार गलत हो गया, मुझे ये नहीं चाहिए था, मैं इस बटन के ऊपर कुछ इवेंट कर, बैक, ठीक है। तो बैक बटन का भी हम एक्शन लिखते हैं, क्या होना चाहिए बैक बटन, इसे क्लियर करते, दैट्स इट, नथिंग एल्स। और दोबारा ये बटन हाइड करते सारे। तो बैक बटन का सर इतना सा काम है। तो यहाँ पे आते हैं, इसको क्या करेंगे हम, दिस इज, यहाँ पे हम लिखते हैं बैक एक्शन और यहाँ पे बैक बटन। तो क्या करेंगे हम, इसी को कॉपी करते हैं, बैक एक्शन, जस्ट कुछ भी नहीं करेगा वो, नथिंग, क्लियर कर देगा form, that's it. Back action ने फॉर्म क्लियर किया और ये काम कर दिया, नथिंग टू लोड, क्योंकि हमने जस्ट वापस चलेंगे, हमें कुछ लोड करने की भी ज़रूरत नहीं है कि हमने तो फॉर्म क्लियर किया जस्ट। क्या करेंगे हम यहाँ पे आए, बैक, वापस क्लियर, हर चीज़ क्लियर, एडिट का एक्शन वापस, ठीक है। अब हम काफ़ी ये चीज़ें बेटर कर चुके हैं अपने इस यूआई को, तो I hope this is clear. तो अब नेक्स्ट हमारा डिलीट का इवेंट रह गया, उसके ऊपर हम चलते हैं कि डिलीट कैसे करेंगे।